असलाम लेकुम जी तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने लेजर्स बनाएता है लेजर्स में पोस्टिंग की थी अपने समाम इंट्रीज की फिर्म अवर जर्नल तो आज अभी हम अकाउंटिंग साइकल को ही कॉंटिन्यू करते हुए उसी क्वेश्चन को कॉंटिन्यू करते इस वैरेक से बनाएंगे ट्रायल बैलनस उन तमाम से प्रायल बालेंगे और फिर एक dziर्स बनाएंगे तो लेट स्टार्ट आपको याद होगा हमने लास्ट लैक्चर के अंदर जैर्नल लैज तार्य बना ली थे आज हम na करता है यह तो ट्राइल बैलनस हम बना लेता है कि इसमें एक साइड आपकी एक काम करता हूं इस पेज को दो पीजिस में कड्शली ब्रेक कर लेता हूं ताकि एक ही पीज के ऊपर हमारा पूरा बन लेकिश टी किजी है ठीक है यहां पर हमारे अकाउंट्स आ जाएंगे लेट्स स्टार्ट जी हमारे पास यह वाला लेजर आ रहा था जी सबसे पहला है लेजर हमारा कौन सा है कैश का कैश का हमारा बैलेंस कौन सा होता है जी एसरेट का बैलन्स डेबिट बैलन्स होता है इसका डैबिट बैलन्स कितना है नाइचीन थाउजंड रुपीज हम यह पोस्ट करहां रूपिस के अंदर टैबिटार डैबिटाइट में लेख दांए यह आपकी साइड होगे जीरो ठीक है अगला देख लेते हैं अ होता है credit यह है credit balance इसका 30,000 रुपीज credit balance for the equity capital 30,000 रुपीज प्रोक्य है हमारे पास दी वैन यह asset है asset का क्या होता है debit balance debit balance आएगा और यह है कितनी amount वह यह हमारे पास है 40,000 रुपीज कि वैन कि 40,000 रुपीज ठीके जी पर हमारे पास है लॉन लॉन क्या है लाइबिलिटी लाइबिलिटी का क्या होता है credit balance credit balance इसका कितने 30,000 रुपीज 30,000 रुपीज लॉन ठीके लॉन का है जी 30,000 रुपीज credit balance फिर हमारे पास है market stall market stall हमारा asset है इसका balance कितने है इसका balance है 5,000 रुपीज market stall market stall ठीक है debit site फोंगे लिख दिया asset तर इसे तैज यानि inventory कि हमारी कितनी है अठारा जार रुपे की डेबिट बैलन्स तो हम इसको इंवेंट्री इन सही लफ इंवेंट्री होना चाहिए पर चेज जुनियर लेवल पर यूज करते हैं बड़ बेटर वर्ड इस इन्वेंट्री है ठीक है इन्वेंट्री पेबल्स अगेन आपकी कैरेट बेलन्स आरहा है दोजार रुपए काम में इसे क्ति ठीक रहा है ठीक है फिर हमारे literally आई मैं इसेल्स हमारा रैभेनियू है इंकम इंकम का क्या होता है ऐसा रा रहा है क्रेथ क्रेट बैलन्स इस तोनिबद रूपीज्पीस षैल्स क्रेड बेलंस ओफ ट्वेंटी वन थाउजन रुपीस थीक है तेन हमारे पास है जी रिसीवेड रिसीवेड एसेट एसेट का क्या होता है डेबिट बैलंस एक हजार रुपे डेबिट बैलंस हमारा आ सब्सक्राइब कर लेता है हमने क्या पड़ा थे कि ट्राइल बलेंस हमेशा डेबिट साइड हमारी क्या होगी ब्रावर यह जी सिक्स्टी सिक्स्टी और ट्विंटी एटी एटी थ्री थाउजन रुपीज आ रहा है ठीक है यह कितना है 40 50 58 58 और 20 68 नहीं स्वारी और 20 होगया 80 यह मारे कितना होगया जी 20 40 60 60 70 78 78 और 5 83 तो ड्रॉट साइड हमेशा ट्राइल त्राइल बैलस क्या होती ग्रावर ठीक है एक बहुत छोटी सी बहुत मिनिमंम नंबर उफ अकाउंट स्थ ठीक है मिनिमंम नंबर उफ अकाउंट्स हैं अख जब तो आप किसी बिजनेस ट्रांजेक्शन को या एक्टुली किसी बिजनेस को उठाकर देखेंगे तो आप बहुत सारे अकाउंट्स आ रहे होंगा राइट तो हमने यह पड़ा था कि हम हम क्या करेंगा हम यह करेंगे कि हम इसका एड्जेस्टेट ट्राइल बैलन्स बनाएंग फाइनेंचल स्टेट्मेंट्स बनाने से पहले है ठीक है एड्जेस्टेट ट्राइल बैलन्स अब यहां पर प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास एड्जेस्ट्मेंट्स नहीं है फिलाल मतलब हमें कुश्चन में पता नहीं है अगर हमें कुश्चन में पता भी हों तो हमने इ होती है प्री पेर मैंट की अज्डिस्मेंट ठीक है एक रूवल ल्स के ज्समेंट ठीक है फिर आपकी बैंक की अजिस्मेंट in से बोलते हैं बैंकरी कॉन सागर आपक ही कोई जील के अज्जेस्मेंट के इजस्मेंट में निकलती है वह गए थीक स्थे esse की डेकसेशन के अपरी सेलिगे सेलिगे सब्सATION के अपरोसर रिज़ेशन के अपसी एड्जेस्मेंट ठीक है डाउटफुल डेट्स प्री पेइमेंट यह सारी चीजह हम एक मतलब हर एक चीज को एक सेपरेट टॉपिक में कवर कर लेंगे और जब हमें यह पता चले जाएंगी तो पिर हम एड़्जिस्टिट ट्राइल बैलन्स बना सकेंगे तो फिलाल आज के लेक्टर है मैंने एड़्जिस्टिट ट्राइल बैलन्स को अपना टॉपिक नहीं रखा क्योंकि ट्राइल टॉपिक रखना कोई फायदा नहीं है जब तक आप इन एड़्जिस्मेंट्स के बारे मैं जानता हूं एड़्जिस्मेंट्स आपको पता चल जाएंगी समझ जाएंगे तो सिंपर डैबिट क्रेट के वही रूज्ज हैं डैबिट के रूज्जबूब अप्लाय करके आपिम जजजडनल इंट्रीज स्पास करनी ऑए उनको लैजर्जर्ज पोस्ट करना है लैजर्जर्जा पोस्ट करने के बार रिवाईथ्ट ट्राइल बैलनस निकाल两, ठीक है?। और प्रेटिकल आपको डेफिनिटल इंट्री पास करते हैं आपके लेजर सिस्टम आपको रिवाइस ट्रायल बैलनस निकल के आ जाता है तो वह आपका अग्जेस्टिट राइल बैलनस होता है बट फर इस्ट्थ अगंदिय्ट्थ है हम यहां जो आ हम पर जाया है हम लेजर निकालने हैं फिर हम रिवाइस ट्राइल बैलन दुबारा से बनाएं हम यहीं पर पोस्ट कर लेंगे और अगर आपके डैविट क्रेट के रूल और आपके कॉंसेट्स क्लियर हो गाएं तो सबसे असान काम यह है कि आप यहाँ पर प्रिटी इजी बट वन आपके ब सब्सक्राइब करेंगे रिए यह पर हम चाहरे है तो सब्सक्राइब करते हैं यह पर मेजर दो का भारे हम बात करते हैं एक बैलन सीट एक प्रॉफिट लॉस ठीक है अब प्रॉफिट अंड लॉस अकाउंट क्या है और बैलेंस चीट क्या है बेसिकली जो आपके एजट बैलेंसे नहीं या आपके एसेट्स और लाइबिलिटीज एन इक्विटीज है वो इसके अंदर आती है ठीक है बैलेंस शीट के अंदर यह चीज़े नजर आती है और यह किसी भी एक स्पेसिफिक डेट पर होती है लेट से मैं कहूं जी किये ऐड़ थैटी फर्स डिसमबर थैटीफ डिसमबर ट्विटी ट्विटी प्रॉफिट एंड लॉस में आपने पूरे साल में जो इंकम्स इंकर आइन की है जो आपने एक्सपेंसिस की है वह आपको नजर आते हैं ठीक है और वह आपको नजर आएंगे अच्छा तो यहां पर इस कुश्चन में हमारे पास जनाब अली क्या क्या का उन्से हम देख लेते हैं यह हमारा एसेट है ठीक है यह हमारी एक्विटी है यह हमारा एसेट है यह हमारी लाइबिलिटी है यह हमारा एसेट है यह हमारा एसेट है यह हमारी लाइबिलिटी है यह कि यहमारा इंकम है और यह हमारा एक है तो यहां पे प्रोफिट एंट जब आपकी सेपनेट में संस्ट कि कार्शम सेल बी ओति है हुँ जब पॉस्ट लेंगे को आपकी सेस्ञाद से कहने बनाते हैं यह को स्वेण नो सिंपल वाली चीज़ पर लिखने और लिखने लेकिन इस गेपितल के अंदर आपकी एक एड़िस्मेंट क्या होगी यानि देखें आपने जो प्रॉफिट अन्ट किया है आपके बिजनेस में वह इसका पार्ट बनेगा इस एक्विटी का पार्ट बनेगा तो सबसे पहले सेल्स कितना है इसका बैलन्स तो यह हमारा प्रॉफिट फॉर्द पीरियड हो गया यह किसी पीरियड के लिए होता है तो इसलिए हमेशा यहां पर इसको प्रॉफिट फॉर्द पीरियड पॉलता है है ऐसे पना में परकाश है थीक है अब हम लिखते जाते हैं मैं कैस्ट मार्कित इस्टॉल एकित इंवेंट्री अ इन्वेंट्री है रिसीवेबल है और क्या है मारे पास मा कैश हो गया वैन हो गई माकेट श्टाल हो गया इनक्रेंट्री हो गया इनके नंबर डाल देते हैं है राइंटीन थाउजन केश है डी कि है लोगोर से वर्टी हाज़न की है एक मार्किट इस टॉल फ़ाइव थाउजन का है कि इंवेंटरी यटीन थाउजन की है और जो हमारे पास रिसीवल है वो यह सब मिलाकर एक्टी थाउजन बनता है ठीक हो गया लाइब लेटी अने कुटी में हमारे पर सबसे पहले एक्विटी में कैपिटल आ जाएगा प्रॉफिट हमने कितना किया है दूरिंग पिरियट 21,000 ठीक है यह हमारा कितना हो गया टोटल 51,000 ठीक है फिर हमारे पास एक लोन है यह तो हमारी इक्विटी हो गई इक्विटी टोटल इक्विटी यह हमारे एसेट्स होगा है ठीक है लोन हमारे पास कितना है 3000 हमारे पास पेबल है पेबल कितना है हमारे पास 2000 अब पास एक लोन है कैपिटल है लोन 30,000 रहे लोन इस थेटी थाउजन आप अच्छा अब यह देखें मैंने एसेट और लाइबिलिटी ठारी डाली मतलब जो बैलेंस इटके आइटम से वह डाले है लाइबिलिटी डाली एक्विटी डाली एसेट डाला फिर भी बैलेंस क्लोज हो के आया वह क्लोज हो कर आपका यहां पर आगया तो अल्टीमेटली आपकी बैलेंस शीट की एसेट इसट इस इकल स्टू लाइबिलिटी बैलेंस शीट वहां च्टे अक्वेशन है बट इन प्रेजेंटेबल फॉर्म अभी तो हमने इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है यहां पर एक करेंट हैं डाशिफिकेशन होती है नॉन करेंट टोड़ के लिखते हैं इनका ब्रेक अपका नोट मौत है और इसका सारी की बैलने शीट बनना शिखाई है यह बैलन्स चीट में एक्टीव होता क्या है आपके पास यह नंबर कैसे आते हैं ट्राइल बैलन्स कैसे पॉपिलेट होते हैं सबसे पहले आपने प्रॉफिट लॉस अक्यांट बनाया यह फॉर दा पीरियड होगा हमेशा और यह हमेशा किसी एक डेट पर होगा बैलन्स ची सबस्क्राइब और सबस्क्राइब और यहां तोटल तोटल थाउजन की है टूटल यह क्विटी है वह एटी थ्री थाउजंड किया ठीक है जी आई होब इस के लिए बेसिक फाइनशल स्टेटमेंट्मेंट्स आपको बनाना आ गया है अकाउंटिंग साइकल हमारा यहां पर हो गया है कम्प्लीट बेसिक बेसिक अब हमने इस अकाउंटिंग साइकल को क्या करना है हमने के अदर इसके अंदर हैन्ड यह क्या करना है हमने की वागी चीज़ें हैं तो हमने नेक्स में हमारा focus basically adjustment के उपर शुरू हो जाएगा और वन बाइवन हम यह चीज़ें बनाना शुरू कर देंगा किस तरह से प्री पेमेंट क्या होती है क्या होती है क्या होती है क्या होती है कैसे बनते हैं अब हम इन पर नेक्ट लेक्टर में इन चीजों के उपर बात करेंगे और फिर हम बाकी चीजें देखेंगे कोई और सब्सक्राइब के अंदर होंगे उनकों देख लेंगे एकाउंट वगारा एट्सेटरा तो यह चीज है ठीक है जी तो थैंक यू सो मुझ गाईज वर अटेंडिंग लेक्टर इफ्यूव अन्य क्यूरीज अगें माई इमेल इस नॉमान एड़ेट एन एम जे एस कॉन डॉट कॉम ठीक है मज़े इमेल कर सकते हैं सिए आप मुझे नीचे कॉमेट बॉक्स में को में कॉमेंट करें कॉश्चन प्र Darling पूछ सकते हैं मुझे को इसप क्शिफिक बता सकता जिसके ओपर आप लेक्टर चाहता एं अंश्म defended comment note 123 का कॉमर्स यह सब्जेक्ट कोई पुबिव आप जो भी specific topic पर कुछ देखना चाहते हैं मुझे बताएं मैं आपके lecture prepare करूंगा so thank you so much that's it for today पिछले lectures को revise करें और get prepared for the next month thank you जी अलाहाफस